जंग बहदूर का कांशा भाई दीर सम्षेर र नंद कुमारी का मैला छोरा कुरुपमा विक्रम संबत 19-17 साल माग मैना को एक गते का दिन खडग सम्षेर को जन्म भायो। दीर सम्षेर को औरको रानी को तर्फबाट जन्मे का जेठा च्वरा बीर सम्षेर भंदा खडग सम्षेर आट बर्ष मात्र कांशा थिये। चंद्र सम्षेर र भीम सम्षेर बने नेपाल को प्रधान मंत्री तथा स्री तीन महाराज बन्न सफल भाय का थिये। तर जेस्ट दाई खडक सम्षेर सामर्थ वान र र रोल क्रम मा हुदा हुदे पनी प्रधान मंत्री बन्न सके नन। उनी कीना प्रधान मंत्री भाय नन। उनी कहां गये था बन्ने बारे मा आजको कारेक्रम मा चर्चा गरने छौ। यो कारेक्रम लाई एस चैनल का सुबिक चुक तथा नियमी दर्शक अम्रित थापा र बोज राज तीवारी जिवले अन्रोद गरी पठावनू भाय को चा। बिश्वास्च सदा जेई एस कारेक्रम लाई पनी उत्ती के मन पराय दिन हुने चा। जंग भादू राणा को मृत्तु पछी उनका भाय रणोदीप सिंग प्रधान मंत्री चथा स्रीतीन महाराज भाय भने कांच भाय धीर सम्चेर मुक्तियर बने। जंग भादूर का छोरा हरू पनी अती सक्ती साली पधरुमा पुगे काले धीर सम्चेर मा एक प्रकार को भय उत्पन न भायो। यही कारण धीर सम्चेर ले उनका एक वोसियर माईला छोरा खड़क सम्चेर लाई प्रधान मंत्री रणोदीप सिंग को जासुसी गर्न खटाए। तर बिकम सम्बत 1941 मा धीर सम्चेर को अच्छानक देहान तभायो। यस पछी उनका सत्र भाई छोरा हरू मद्दे केटा केटीने रएका साना भाई हर को जिम्मा उमिर पुगे का दाजु हरले लीने निर्णे लिये। जस अनुसार बीर सम्चेर ले सबबंदा कांचा भाई हर्स सम्चेर को, खडग सम्चेर ले चौनोव भाई सेर सम्चेर को, रड सम्चेर ले तेरों भाई दुर्गा सम्चेर को, देप सम्चेर ले बारों भाई यदु सम्चेर को, चंद्र सम्चेर ले सोरों भाई खंब सम सम्षेर को र भीम सम्षेर ले 15 उभाई जुद्ध सम्षेर को जिम्मा लिये। परीनी प्राथमिक्ता दिये काले धीर सम्षेर का छोराहरू ससंकित बन्न पुगे का थिये। महाराज नर्दीप सिंग अर्थात आफनी ठुल बुआ को हत्या गरने निश्कर समापुगे। एसका लागी अंतिम चल्फल र ग्रियकारे गरी सके पशी योजन अनुसार अगी बढ़ने नीदो गरे। महाराज नर्दीप सिंग का दर्बारिया सयोगी तथा अंगर रक्षेक हरुलाई बिविन्न प्रलोबन मा पारे पशी सम्षेर खलक का भायरू एक खतरनाक योजना पुरा गर्न अगी बढ़े। दीर सम्षेर का जेठा छोरा बीर सम्षेर बिलुकी दकी नई राजा पृतिबी बीर विक्रमको छेव मा गै बस न थाले। राद को समय थियो धीर सम्चेर का छोरा हरू, खरक सम्चेर, डंबर सम्चेर र चंद्र सम्चेर महाराज को खोपी तीर लागे। बित्र रह का अंगर रक्षिकले डोका खोली धे। नालाईक जोई टिंगरेलाई सजाई दिना आयको भन्दी गोली हानना बंदुक तेरसाए। तरा बंदुक जाम भायरा पड़की एना। तेस पसी खड का सम्चेर ले आफन बंदुक तेरसाएरा दना दन गोली बरसाए। गोली सीधै निदार मा लागे र बाहीर निस्कियो। महाराज नरदीब तेही रएको पत्र हरु मा थी ढले। तेस पसी भीम सम्चेर ले तुरूनते और को गोली ठोके। कोठामा हाकार मच्छेयो त्यारेका सुसारे र महारानी हरुले प्रतिरोद गर्दापनी ती हत्यारा हरुले महाराज लाई बार बार गोले हानी मारे महाराज को सबलाई ठूलो कपड़ामा बेरी बरेंग बट तल भकुरे। एसरी छेत बिच्चेत भाय को महाराज को सबलाई अगाडी लाईयो। यही समयमा राजा को छोमानाई बसे का बीर समचेले राजा प्रिथिवी बीर बिक्रमलाई बाहिरी लाए रा महाराज रणोदी उनी प्रधान मंत्री भय पछी उनका भाई खरक सम्षेर ले बिद्रो मा पुर्ण सयोग गरे काले उनलाई प्रधान सेनापति मा नियुक्त गरे। संतान हरुको होस हवास गुम न गयो। बागन सकने जती ततकालीन ब्रिटिस रजिदेंच मा सरन ली न पुगे। अन्ने जतिलाई खरक सम्षेर को अगवाई मा हत्या गरे। गारत ले हत्या गरे चा बनी जवाब फरकाए। एसरी खडक सम्षेर ले आफई खुशी ले काम गरने भय काले बीर सम्षेर ले उनलाई त्यती रूचाहे नन। एसरी सम्षेर हरूले राज्ये को सक्ती साली पद हत्यावना सफल बाय पची सम्षेर खलक भित्रै बेमेल को इस्तिती देखिना सुरुभायो। इतियास्कार हरूका अनुसार विक्कम संबत 19-42 सालमा बीर सम्षेर प्रधान मंत्री भय तापनी कमांडर इंची बने का खडक सम्षेर ले आफण अहम ता देखावना थाली सक्य का थिये। दाजू बीर सम्षेर मीरै कारणले प्रधान मंत्री भने का हुन बने अन्य बायरलाई बंदई हिर ने राफुपनी चाड़ै प्रधान मंत्री भनने भने खडक सम्षेर ले अरूलाई सुनाओने गर्द थे भनी उल्लेग गरे का छन। अन्य के इत्यासकार हरू का अनुसार रडोधिप सिंको हत्या गर्न प्रमुक भुमी का खडक सम्षेर लेने खेले का कारण आपुने स्रितीन माराज हुनु पाउनु पर्ष भन्ने उनको धारान रएको बनी उल्लेग गरे का सन। येस प्रकार सुरु सुरु मा बीर सम्षेर को आग्या पालन गरे पनी पछे सिरितीन बीर को वास्ताई नराखी सोद्नु पर्ने कारे समेत नसोदी मनो मानी धंगले काम गर्न थाले। येसरी खड़का सम्षेर ले आफनो रवाफिलो परिधिलाई बिस्तारे बड़ाउंदे लगे। प्रधान चेनापती खड़का सम्षेर ले गरे का सबई कुरहारू भुजे पछी एक दिन स्रितीन बीर सम्षेर आफई 81 निजामती अड़्डा मा पुगी खड़का सम्षेर का प्राई सबई जसु मानी शरलाई खारेज गरी सोच्तान मा आफना मानी शरलाई बर्ना प्रधान चेनापती खड़का सम्षेर जादी असंतुस्ट भाये। उनले स्रितीन बीर लाई महाराज को ओदा र प्रधान मंत्री पदबाट समेद बर्खास्त गरी आफई स्रितीन महाराज उने चेस्ता गर्दी बित्र बित्र गुप्त तरीका बाट सरेंत्र गर न थाले एसका निमित्त दक्सिन तरफ का ततकालिन कमांडिंग जनरल भायी चंद्र सम्षेर लगायत कालाई आफनो पक्षे मा पारे। प्रधान सेनापती भाये ले आफनो पसारी रएर बिविन्न सरेंत्र बनाई रएको सुचना प्रधान मंत्री बीर सम्षेर को कान मा प्रधान मंत्री बीर सम्षेर ले एक गुप्त जासुची को जाल फैलाए। प्रधान मंत्री बीर सम्षेर ले खड़क सम्षेर को निम्तालाई स्विकार गरदे मेजर किर्ती मान सिंग केशी को साथ लिये रा सुरक्षे का साथ था पतली धरबार फुगये। तर त्याको स्थिती संकास्पद रएको र केशेंट पस्तात खड़क सम्षेर पनी न देखेको दरबार को मुल धोका पनी बंद गरिये को सुचना पाउने बित्तिके खाना खादे गरे का बीर सम्षेर ततकाले मुल धोका खोलना लगाई बाईर निसकी बग्गीमा चड़ आफनो निजी निवस्तान हीटी दरबार तर्फ लागे। तेस पसी बिक्रम संबत उन्नाई से तिर चाली साल फागुन बिस गते का दिन प्रधान मंत्री बीर सम्षेर ले सबै भाय हरलाई दरबार मा बोलाए। मुल धोका मा फोगेर गोडा बाट उत्रना साथ स्रितिन बीर सम्षेर को गारत चेनाले प्रधान चेनापती खरका सम्षेर लाई घेरा माहले। एसको केई छेन पचीने खरका सम्षेर लाई पाता कसेर पांचा जाना आठ परिया हरुले सबै का सामुले आए। यो देखेर अन्य बाई हरु बहे भीट भाई। दरवार को माथिलो तला बाट बीर सम्षेर आफना सेना साइत सुसजजित भायर निसके। तेस पसी बीर सम्षेर ले कड़कीर खड़का सम्षेर लाई नालाईक कुलंगार बनी गाली गरे। त्या बेला बाई का अरू हरू लाई पनी होसियर हुनु पनिच्चे तावनी दे कुर्षी मां बशी रएका बीर सम्चेर का अन्य भाई हरको डरले मुख सुक्यो येस पची स्रितिन बीर सम्चेले खड़क सम्चेलाई स्रितिन महराज हुने रोल बाट जिकी दे रप्रदान सेनापति मां उनका अरका भाई रण सम्चेलाई नियुक्त गरी धिये येस पची पाता कस्येर बाधिये कै अवस्ता मां खड़क सम्चेलाई दरवार बाईर लग्यो यो कांडो मां चंद्र सम्चेर को पनी सहवागी रएको था पाए पची स्तिन बीर सम्चेर ले उनलाई पनी सजाय दिन तैर भय तर बीर सम्चेर की कांची महराणी तुप कुमारे ले सबई भाईहर लाई हटाय बनी कामचलाउन गार हुन्चबनी सल्ला दिये का कारन उनलाई माफि दीयो तर निस्कासित गरिये का खड़क सम्चेर लाई बने अर्गा खाची इस्तित थाड़ा मा गई वस्न आदेश दियो खड़क सम्चेर लाई हटायर प्रदान सेनापती बने का रड़ सम्चेर कुपनी तीन मैना पचिनेई मृत्तु भायो। 25 बर्स पुगे का रड़ सम्चेर अत्तिन्त मदिरा सेवन गर्द थे। अत्य धीक मदिरा सेवन के कारण उनको मृत्तु भायो। उनी पची देव बिक्रम संबत 1944 साल ताका खड़क सम्चेर की रानी को सुतकेरी हुने समय भय काले पालपा सर्न पाउं भनी उनले कारफ़न्ड स्तित स्रितीन बीर सम्चेर लाई पत्र लेखे। स्रितीन बीर सम्चेर को आदेश मा खड़क सम्चेर ले लुम्बिनी स्तित असक स्तंब को खोज मा दिसेश सयोग पुराए। बुद्ध को जन्मज्तल लुम्बिनी रा तिलावर कोट मा समेत के सताब्ती देखी माटो रा जंगल ले पुरिये को स्तान हरुमा उत्खनन गराए। यह उत्खनन बाट असक स्तंबलाई समेत निकालने काम भयो। शुई सम्रचना को आधर मा विक्रम सम्बत 19-14 साल मा रानी महल को निर्मान संपन भायो। चोंतिस ओटा कोटाहरु राएको सो भवन अत्तेंत भव्वे रा आकर्षक बन गयो। शो रानी मल आजपनी उत्तिके चर्चा मा राएको छा। यो मल आई कत्ति पे लेखा करूले निपाल को ताज मल बनी नामकरन गय काचन। विक्रम संबत 19-19 साल मा श्रितिन बीर संप्षेर को मृत्तु पची देप संप्षेर प्रधान मंत्री तता श्रितिन महाराज भवे। तर उनलाई चंद्र संप्षेर लगायत का समुअले पात कशेर राजदानी बाट धपाय पची चंद्र संप्षेर निपाल को प्रधान मंत्री बन्न सफल भवे। ये सरी छल कपट बाट प्रदान मंत्री भय पची पालपा मा रहे का चंद्र सम्षेर का दाजु खरक सम्षेर लाई मन परे ना, रा उनले चंद्र सम्षेर को बिरुद्ध बिद्रो गरे, तर शो बिद्रो सफल हुना सके ना. बिक्रम संबत उन्नाई सव साथी साल मा श्रितिन महराज तथा प्रदान मंत्री चंद्र सम्षेर ले आफना दाजु तथा पालपा का बड़ा हाकीम खरक सम्षेर लाई देश निकाला गरी धे, देश बाईर जाना बाद्दे पारे पची उनी भारत को देहरादून मा गई त यतेई बसने सुर्शार कस न थाले। तरह खरक सम्षेर लाई नेपाल को सिमा नजिक बसन न दिने सडेंत्र को फलसरोप स्रितिन चंद्र सम्षेर ले ब्रिटिस सरकार लाई खरक सम्षेर लाई देहरा दून मा बसन न दिन एक अनुरोद पत्र पठाए। तेसपची उनी भारत को मद्दे प्रदेश स्थित भोपाल वार्ट करीब एक से बात्तर किलोमीटर पुर्व उत्तर मा बिद्यांचल देखी दक्षिनमा राई को सागर मा आफनो लागी एक दरवार बनाई आफनो परिवार को साथ बस न थाले। सागर मा बसुबास गरेका खडक सम्चेर को नातेनी बिजय राजे को बिवा बद्दे भारत कै राजा जीवाजी राव सिंधिया संग भायो। ततकालीन समयमा और द स्वाधिन राज्यकू रूपमा रएकू ग्वालेर राज्यकू बिजे राजे सिंदिया महारानी बनिन। तर पछी भारत ब्रटी सरकार बार्टा सोतंत्र रास्ट्र भय पछी ग्वालेर पनी भारत को एक अंग बन गयो। खड़कर समसेर का नातिनी अर्था छोरी चुडा दिब्बे सोरी देवी की छोरी ततकालीन ग्वालेर का महारानी बिजे राजे सिंदिया बारती जनता पार्टी का सस्तापक सदसे बनना सफल भाईन। ग्वालेर बाट बारत को लोक सबमा धेरी पटक चुनापनी जितिन। समसेर ले आफनो बाकी रईको जीबन भारत मा बितावन बाद्धे हुन परयो। अन्तत बिक्रम समबत उन्नाई से अठत्तर साल मा एक सटी बर्षपगे का खडक समसेर को भारत को कासी मा नीदन भायो। यो कारिक्रम यहार लाई कस्त लागे क्रिपया कमेंट भाक्स मा लेखी पठावन हला। इस तई रोचक्त था तथे इतिहास को लागे हिस्ट्री इन नेपाली चैनल लाई सदधाई बस समझनोष। इतिहास को कुनी पनिकाल खंड बारेत पालाई सुन्ना रा बुजन चाना राकनु भाय को चाबने तला राई को कमेंट भाक्स मा उलेख गनोष। हामी सो बारे प्राथ मिक्तक साथ कारेक्रम बनाऊने ने चाउं। मा सार्थक निपाल पिदाउंचु हाउस्त नमस्कार। झालाई तलाई प्राथ मिक्तक साथ करता है क्या मिक्तक.